तो अगर आप लोग किया बोश जो बसता है तालन में अपलाओं में कई में भी बसता है तो वो गोश को फेकेंगा नहीं उसकी चपनी में तो मेरे पास नहीं था तो मैंने इसको बॉइल करके लिए तो आभी मैं इसका रेश्या बना के आपको दिखाते हैं तो देखो मैंने सारी हवियाद निकाल दई कली गोश-बोसे अब मेने इस कड़ाइ में तेल डाली हूँ तो अब यह तेल मेरा घरआ में तो आप आपको बार्दी कि शूप दाली हूँ देखवश-बोस्मेश्या डाली हूँ, अच्छी कराई मेरे तेल मेरा तो आघ्य खुर लेना हां वह भादी भी फूपता लेता है तो मैंने गयस बारिक करी हूँ आप लोग भी गयस बारिक करिएगा और इसको फुरा मैं ची तरह फ्राइ करके लेती हूँ देखो अच्छा पुरूम-फुरूम करना है एक जम वह यह चतनी बनेगी तो मैं इसका फ्राइ करके आप इसको निखाल के बताती है ते देखा हुआ है देखें मास्टर बसे अच्छी तरह मेरा पुब्राण हो गया अब हम क्या करेंगे ये तोड़ा हैंडी ज़्बारिक करें हूँ इसके अंदर में इस तीन कांदा काटिकी ये राज़न देखें तीन कांदा काटिकी ये इसको थोड़ा सा प्राय करके मैं बताती हूँ आपको तो ये मैं थोड़ी अरी मिल्ची काटके रखी यानि तीन चार जैसा आपको तेज लगे उस तरह आप लेना आपको जितना थिका चीए आप ले सकते हैं तो मैंने इसमें थोड़ा ही दानी हूँ क्योंकि मिल्ची उनके आपको बताती है और इसको एंदर के थेंदर कई जागा तो येकले समय मिल्ची अगरे समय मिल्ची मिल्ची कम टाली हूँ आप लोग इसके अंदर अगर आरी मिल्ची यादा जालते हैं तो में अच्छे पाउडर खाली उसके लिए दालना खलर के लिए यह थोड़ा सबुनी होंगी मैं और अब इसके इंदर मैंने हो जो भूस तलके रखी हूं और डाल दूँए अगर आपको कम दालना है तो आप कम डालें लेकिन कम डालेंगे तो एकदम सुख्का बन जाएगा इसे लिए मैं इसके अंदर तेल नहीं निकालें और आप आपके इसाब से भी तेल दना और मिर्ची वर्गें मैं मैंने बताएं आपको तो देखों यह मेरा हो गया तो उसकी चटनी यह मैं अब खाऊंगी दाल चावाई उसके साथ काऊंगी तो रोटी के साथ भी का सकते पाव के अंदर भी लगा के का सकते तो देखो आप ज़रूर प्राइक करना तो मैं अब इसके अंजर रागी हूँ कोत मिर्च देखो मैंने इसके अंजर कोत मिर्च भी डाल दी सरब डाल दी माशैल्ला से मस्त हो गया लाएं चटनी अभी मैं खाऊंगी दाल चाहूं के साथ देखो अगर आपको यह बोच दाल चबल के साथ बहुत अच्छा लगेंगा तो मैं आपके एक साइरी सुना दू तो मैं सुनाती हूँ आने जाने के रस्ते है तमाम या आने जाने के रस्ते है तमाम ओ मुझे देखने वाले व्यूवर्स सबको मेरा सलाम तो मिल्टीव फिर अलाफीज